काफी सारे लोग cloud kitchen ओपन करने का सोच रहे हैं और कुछ लोग cloud kitchen ओपन कर भी चुके हैं। ऐसे में आपको कुछ बेसिक चीजों का ध्यान रखना है, जैसे cloud kitchen का बजट, cloud kitchen की इन्वेस्टमेंट और cloud kitchen का प्रॉफिट एंड लॉस। किसी भी बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपके पास एक सफिशिएंट फंड होना चाहिए और साथ ही साथ में आपके पास इतना फंड होना चाहिए कि आप मार्केट में आराम से दो से तीन महीने सर्वाइव कर पाओ, क्योंकि बिजनेस एक प्रॉफिट एंड लॉस की थ्योरी पे चलता है। स्टार्टिंग में कोई भी बिजनेस एकदम से नहीं चलता है, इसलिए आपको थोड़ा इसमें वेट करना पड़ेगा और वेट करने के लिए आपकी जेब में उतने पैसे होने भी चाहिए। मैंने भी अपनी जॉब की सेविंग को सेव करके ही इस बिजनेस को स्टार्ट किया था और हमेशा आपको एक बैकअप लेके चलना है कि अगर मेरा cloud kitchen नहीं चलता है तो उसके बाद मैं क्या करूंगा, क्योंकि cloud kitchen एक ऐसी चीज है जो कि एरिया पे डिपेंड करता है। हो सकता है कि किसी के एरिया में ये बहुत ज्यादा चले और हो सकता है किसी के एरिया में ये कम चले।